आलू और गोवी की मसालेदार सबजी हालो फ्रेंट्स, मैं हूँ प्रियंका और आप लोगों को स्वागत है मेरे चैनल डिभाइन कुकिंग और लाइफस्टाइल में होप आप सब बहुत अच्छी हूंगे आज मैं आप लोगों के लिए आलू और गोवी की एक मसालेदार सुखी सबजी का रेसिपी लेके आई हूं जो आप रोटी, पराठा या राइस के साथ साइड डिस खा सकते हो आप लंच हो या डिनर, आप किसी भी टाइम में बनाओ आपको बहुत अच्छा लगेगा ये सब दिखने में जितना संदर लग रहा है खाने में उतना ही टिश्टी है और आप उसको एसे खाली भी खा जाओगे अगर एक बार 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 बनाना पसंद करोगे अगर आप लोगों को मेरा आज का रेसिपी अच्छा लगेगा तो प्लीज वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा अगर आप मेरे चैनल को नया देख रहे हैं तो प्लीज सबस्क्राइब टू माई चैनल अगर आप सेम वीडियो फेस्बुक पेस पे देख रहे हैं तो प्लीज फालो माई फेस्बुक पेस टीफाइन कुकिंग अन लाइफस्टाइल अगर आप कुछ नया वीडियो या नया रेसिपी देखना चाहते हैं तो प्लीज मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताई तो चलिए आज का रेसिपी हम स्टाट करते हैं सब ची बनाने के लिए पहले हम फुलगो भी लेंगे और उसको कट करेंगे यसे मैं एक बड़ा फुलगो भी लेंगे उसका ऐसे फ्लोरेट में निकाल रहे हूँ और उसका स्टेम को मैं अलग करूँगी और फुलगो भी को मीडियम साइज में कट करूँगी अगर आपको बड़ा चंक्स में पसंदे तो आप बड़ा बड़ा साइज में भी कट करके रख सकते हो एकदम छोटा नहीं करेंगे, अब मीडियम रख सकते हो, नहीं तो थोड़ा बड़ा भी रख सकते हो यसे मैंने सबका स्टेम जो निकाल लगके रखा है, वो स्टेम को मैंने बात में छोटा-छोटा यसे चरप कर लूँगी उसको हम करी में यूज करेंगे, वो खाने में बहुत अच्छा लगता है, उसको फेकेगा मत तो मैंने यहाँ एक बावल में कुछ गरम पानी लिया हैं और उसके साथ मैंने फुल गोबी को डाल दिया, थोड़ा हल दिया और थोड़ा नमक डाल के उसको मीक्स कर दिया उसको 10 मिनिट के लिए वो गरम पानी में हम छोड़ देंगे, फिर हम करी का प्रिपेरिशन करेंगे हम गोबी और आलू का सबजी बना रहे हैं तो हम उसमें आलू लेंगे, आपको जितना क्वंटिटी में लेना है पले सकते हो मैंने यहां दो आलू लिया है और उसको एसे मैंने लंबे-लंबे सेफ में थोड़ा मोटा-मोटा कट करें हूँ एसे कट करने से यह आलो गोबी के सबजी में थोड़ा अच्छा लगता है तो मैंने इसे कट के आप चाहो तो उसको स्क्वेयर से इत में भी कट कर सकते हो अब ही मैंने एक बड़ा सा कड़ाई लिया उसको अच्छे से गरम होने दिया और फिर मैंने थोड़ा आयल आट करूंगी 2-3 टेस्पून आयल आप कितना क्वंटिटी बना रहे हो आप उसके हिसाब से आट केजिए और मैंने पहले गोबी आट कर दूंगी आयल आयल गरम होन हम तब तक फ्राई करेंगे जैसे कि उसमें थोड़ा लाइट गोल्डेन कलर आ जाए और आलू गोबी थोड़ा फ्राई हो जाए आलू और गोबी में हम अभी थोड़ा हल्दी आट करेंगे और स्वाधन उसर थोड़ा सा नामा कर्ट करेंगे और उसको अच्छे से मिक्स क करने के बाद हम उसको कभर करके three to four minutes तक उसको medium to high flame में कभर करके पकाएंगे अभी three to four minutes हो गया है मैं आलो और गोभी को चेक करेंगे अब देख सकते हो उसमें थोड़ा-थोड़ा मैंने ऐल थोड़ा कम आठ किया है तो उसमें थोड़ा थोड़ा कडाई में लग रहा है अगर आप ना न्स्टिक में बना रहे हो तो बिल्कुल भी नहीं लगे गा इसमें भी इतना भी नहीं लगेगा लेकिन आप देख सकते हो उसमें थोड़ा golden color हा गया है लाइट golden हो गया है और आप इस सबजी में जितना ही कम आयल चलो डाल सकते हो लेकिन एक सबजी बहुत अच्छे लगेगा उसमें ज्यादा आयल यूज करने की जरूरत भी नहीं और मैं उसको इसे कभर हटा के थोड़ी दर के लिए फ्राइ करूंगी फिर हम उसका मसाला प्रिपार करेंगे मसाला के लिए मैंने यहाँ 5-6 कलोप्स गार्लिक लिए दो इंचा द्रक लिए और दो हरी मिर्च लिए अब जितना तीखा खाते हो उसके हिसाब से ले लेना मैंने यहाँ एक सिल्वर्टा ले आ है और उसको दस्ता आप जो भी बोल सकते हो और उसमें मैं जींजर गार्ली कर्ड हरी मिर्च को उसमें कूट के डालूंगी उसको कूट के डालने से उसका स्वाद बहुत अच्छा आता है अद्रक लिएशन पेश्च चाओ तो आप डा ले आया है उसको फाइन पेश्ट बनाने की जरूरत नहीं है एसे ही उसका टेस्ट अच्छा आता है और इधर हमारा आलू और गोभी थोड़ा गोल्डेन हो गया है फ्राय हो गया हम उसको एक प्लेट में निकाल देंगे फिर हम उसका करी प्रिपैर करेंगे अब यह मुस्को निकाल के कड़ाई में और टू टू थ्री टीस्पून मैंने आयल डाला है उसमें थोड़ा सा हींग आड किया है और उसके पात मैं उसमें आड करूंगी थोड़ा सा खड़े मसाला जैसे की जीरा तेश पता और डालचीनी आप भी डाल सकते हो फिर मैंने डालचीनी आड नहीं किया है मैं उसमें जो मसाला कोट के रखा था जो अध्रक लेशून और हरी मिर्च का उसको आड करके उसको एक दो मिनिट के लिए इससे फ्राई करूंगी और जब तक जब यह अच्छे से फ्राई हो जाए उसके पात मैंने एक बड़ा ओनियन को अलचीनी आड किया है और आप नमक भी अलू और गोवी फ्राई करने के टाइम में भी आड किये थे तो उसके हिसाब से आप आड कीजिएगा फिर हम करी के लिए एक मसाला प्रिपैर करेंगे लिए करड को मैंने पहले से फ्रीज से निकल के दो तिन घंटा पहले रख दिय अब नर्मल तेम्परेचर में क्रड होगा तो तो हम जब करी में आड करेंगे इतना ज़्या हble buttons ते डिशन आड कीजिए र सफिर्शेगे मिर्च आट करूंगी एक टीस्पुन जैसा मैंने आट किया है कोरियंडर पाउडर या धनिया पाउडर आट किया है आधा टीस्पुन मैंने कीचन किंग मसाला आट किया है आपके पस जो भी करी पाउडर है आप उसको आट कर सकते हो फिर मैंने उसमें थोड़ा आमचूर पा तो कभी तो फटता नहीं है अगर किसी का अगर काड़ डालने से फट भी जाता है आप थोड़ा आमचुर आट करके डालना तो कभी भी फटेगी नहीं और आलोगों भी में भी आमचुर का टेस्ट बहुत अच्छा थे तो मैंने इधर हाप टीस्पून आमचुर पाउडर आ आट कर देंगे और उसको मिक्स करेंगे और टामाटर आट करने के पाद मेरे जो गुबी का दंटल है जो स्टेम है उसको निकल के रखा था आप इसी स्टेच में आट कर देना और उसमें थोड़ा सा नमक आट कर देना क्योंकि हमने टामाटो आट किया है तो नमक आट करने से टमाटो जल्दी सब्ट हो जाएगा और थोड़ा सा मैंने हाफ टी स्पुन जैसा पानी भी अट किया है और उसको अच्छे से मीक्स करके उसको 3-4 मिनिट्स लो टू मीडियम फ्लेम में कुक करेंगे और 3-4 मिनिट्स बाद आप देख सकते हो टमाटो हमारा थोड़ा मैंने फ्लेम को लो कर दिया है और जो कर्ड का मिक्स्चर हमने बना के रखा था उसको वाट कर दिया है और उसको हम आच्छे से मीक्स करेंगे और थोड़ी दिर के लिए उसको एसे 1-2 मिनिट के लिए उसको चलाएंगे जब कर्ड आच्छे से मीक्स हो जाएगा तब हम उस और मसाला से थोड़ा आयल दिखने लगा है तो हम इस stage में उसमें जो आलू और गोभी हमने रखा था फ्राइ करके उसको आड़ करेंगे अलू गोबी आट करके उसको मसाले के साथ अच्छे से मीक्स करेंगे और उसको कभर करेंगे फिर 2-3 मिनिट्स के लिए हम उसको low to medium फ्लेम में कूक करेंगे हमारा 2-3 मिनिट्स पर आप देख सकते हो हमारा आलू को भी ऐसे भी फ्राइ हो गया था और मसाले के साथ एकदम से वो रेडी हो गया है अगर आपको उसमें ग्रेबी चाहिए तो आप थोड़ा गरम पानी आट कर सकते हैं लेकिन मैं उसको सुखी सबजी बना रहे हूं तो मैं उसमें बिल्कुल भी पानी नहीं आट करूंगे अब देख सकतो आलू हमारा एकदम से कूख हो गया है मसाला भी नीचे से थोड़ा सा लगा है लेकिन वो जादा नहीं लगा है वो ऐसे उसको अच्छे से मेक्स कर देंगे और लास्ट में हम उसमें थोड़ा कस्तुरी मिथी आट करेंगे थोड़ा रोश्टिट कस्तुरी मिथी मैंने आट कर दिया है फिर मैं उसमें थोड़ा सा हाप्टी स्पुन होमेट गरम मसाला आट करूंगे और थोड़ा सा कटी हुई हर्या धनी आट करूंगे फिर उसको अच्छे से मेक्स करके अप रोटी पराठा नान राइस जिसके सा चाओ आप सर्फ कर सकते हो सब के साथ बहुत अच्छा लगता है तो आप लोग ऐसे एक पर घर पे जरूर बनाए और मुझे कामेंट सेक्षन में जरूर बताए आप लोगों को मेरा आज ये भेज सबजी या गोबी अलू की मासालेदार सबजी और गोबी अलू के ड्राइ आप जो भी जाओ बोल सकते हो आपको केसा लगाए तो मुझे कामेंट सेक्षन में जरूर बताए तो मिलते हैं अगले वीडियो में और एक निया रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाई बाई थैंक्स पर वाचिंग